कि अपलो आज हम सॉल करिंगे इंडेश्टियल मेनेजमेंट का कोश्यन है तो कोश्यन है दा सेल्स अप्रोडक्ट दूरिं लास्ट फूर यर्स वर में दो दो सस्टेयर में रकता है और हमें लास्ट फूर्थ एयर का फॉर्कास्टिंग रखा है फॉर्कास्टिंग में फिप्थ एयर का निकालना है और वो हमें निकालना है moving average method से और फिर हमें alpha constant की value निकालने हैं क्या होगी और इसे निकालना है exponential smoothing constant से तो solve करते हैं question यहां पर लिखते हैं इयर्स यह हो जाएगा di यह हो जाएगा four cost तो इयर काउंस है फर्स्ट सेकेंड थर्ड फूर्थ हमारे पास चार इयर दी रहे हैं तो demand किक्ता है हमारे पास sales का 860 880, 870, 890 अब यह four cost है fourth year का है वो है 876 और तो हमें निकालना है fourth year five year तो इसे हम निकालेंगे average moving method से, average moving method में अगर हमें नहीं दे रखा तो three के average लेते हैं तो यहां पर हमें लेंगे यह नीचे से जो भी है 880, 870, 890, divided by three तो इसे calculate करेंगे तो यह आएगा 880 units तो यह हो गया average moving method से हमने पाचवे साल की forecasting निकाल ली, 880 unit अब हम निकालेंगे exponential smoothing method से alpha की value तो alpha है f5 equals इसमें देखिए alpha dot यहां के होगा dt plus dt के यहां d4 होगा यहां का one minus alpha यहोगा forecast फोर्थ का इस तरीके से इसका general formula है ft plus 1 equals alpha dt plus 1 minus alpha ft तो यहां पर हम यह हमारा general formula है अब हम solve करते हैं question को, f fifth equal to alpha d4 plus 1 minus alpha f4 तो यहां पर f5 हमने निकाला हुआ था 880 equals alpha हमें find करना है d4 की value 890 1 minus alpha f4 है 876 880 equals 890 dot alpha plus 876 minus 876 dot alpha तो यहां से हम solve कर लेंगे तो alpha टोटल आएगा 4 upon 14 यानिकी 2 upon 7 तो दिस इस दे वैल्यू ओफ अल्फा तो दोस्त जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल प्लीज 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 सब्सक्राइब को और जिने जरूवत है यह गेट का question है अगेट में कई बार ऐसे questions आते हैं थैंक्स फर वर्किंग